हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं RK Singh एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे fundamental of electrical and electronics engineering बोले तो एफ ट्रिपल ई। तो दोस्तों हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में transistor को स्टार्ट किया था एंड हम लोगों ने उसका टाइप्स देखा था दो, एक तो आपका बी जे टी एंड दूसरा था एफ ई टी। तो बी जे टी का फुल फॉर्म क्या है? Bipolar junction transistor, and F E T का फुल फॉर्म क्या है? Field effect transistor. तो प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने पार्टिकुलरली बी जे टी को डिस्कस किया था, बहुत ही डिटेल्स के साथ डिस्कस किया था। उसका दो टाइप हम लोगों ने देखा था, N P N and P N P। दोनों का कंस्ट्रक्शन समझा था, टर्मिनल्स हम लोगों ने देखा था, उसका बायासिंग कैसे होता है, वो कैसे कैसे काम करता है एंड उसका एडवांटेज डिसएडवांटेज सारी चीज़ें जो हम लोगों ने बहुत ही डिटेल्स के साथ डिस्कस किए थे। Because B J T topic जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड वहाँ से बहुत सारे सवाल पूछे जाने की चांसेस होता है। लेकिन आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं F E T field effect transistor, ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ से भी सवाल पूछे जाने के चांसेस रहता है। ओके, तो हम लोग सिर्फ आज जो है एफ ई टी का बेसिक ओवरव्यू लेंगे, उतना ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे। ओके, फिलहाल अगर आप लोग इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के बच्चे हैं तो फिर आपको डेफिनेटली ये सब्जेक्ट्स जो है, ये टॉपिक्स जो है सेकंड ईयर में या फिर थर्ड ईयर में बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स के साथ स्टडी करना है। लेकिन फॉर सेकंड सेमेस्टर सिर्फ आपको इसका बेसिक कंसेप्ट लेना है। ओके, सिर्फ बेसिक कंसेप्ट पे ही बात करेंगे आज। चलो स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। अगर आप लोगों ने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखे हैं then definitely जो है आप लोग देख लीजिएगा। Okay, field effect transistor, F E T का फुल फॉर्म क्या है? Field effect transistor. तो दोस्तों देखो, थोड़ा सा बी जे टी के साथ इसको कंपेयर करके चलते हैं तो समझने में आसानी होगा। ओके, अगर आप लोगों ने बी जे टी का क्लास देखा होगा तो डेफिनेटली इस टॉपिक को भी आप लोग जल्दी से समझ जाएंगे। तो देखो, तो एफ ई टी में बी जे टी के जैसा तीन टर्मिनल होते हैं। ओके, एफ ई टी में बी जे टी के जैसा तीन टर्मिनल होते हैं। ये भी एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है क्योंकि ये भी तो एक transistor है ना। एंड यहाँ पे देखने वाली बात ये है कि ये यूनिपोलर है। ओके, बी जे टी क्या था? बाइपोलर था, ये आपका यूनिपोलर है। यूनिपोलर किस लिए, इसको यूनिपोलर क्यों कहा जाता है बोलो? इसमें सिर्फ एक ही कैरियर जो है करंट को फ्लो कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, एक ही कैरियर करंट को फ्लो कराएगा। लेकिन बी जे टी के केस में दोनों ही types of carrier, major and minor, दोनों ही कैरियर जो है आपका करंट को फ्लो करा रहा था एंड वहाँ पे दो पी एन जंक्शन मौजूद था, लेकिन इसमें कोई भी जंक्शन मौजूद नहीं है। तो that is the basic difference. Okay, चलो यहाँ पे इसके बारे में कुछ लिख लेते हैं हम लोग। A F E T is a three terminal, इसको लिखेंगे three terminal unipolar semiconductor device, semiconductor device, semiconductor device. Okay, a F E T is a three terminal unipolar semiconductor device. It is a voltage controlled device where whereas the B J T is a current control device, is a current controlled device. ठीक है, तो F E T क्या होता है? F E T एक थ्री टर्मिनल वाला यूनिपोलर सेमीकंडक्टर डिवाइस होता है एंड ये आपका वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस होता है। मतलब इसके थ्रू जो करंट जाएगा उसको हम लोग वोल्टेज के साथ जो है रेगुलेट कर सकते हैं, उसको कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन B J T क्या था? B J T में हम लोग इनपुट आउटपुट को कैसे कंट्रोल किए थे? करंट से कंट्रोल किए थे। ओके, उसको हम लोगों ने बेस में जितना करंट प्रोवाइड करेंगे उसके अकॉर्डिंग जो है करंट आपका फ्लो होगा। तो हम लोगों ने ये चीज़ जो है देखा था प्रीवियस क्लास में। तो यहाँ पे वही चीज़ होगा, लेकिन वो हम लोग वोल्टेज के साथ जो है कंट्रोल करेंगे। तो इस बात को हम लोग नेक्स्ट में जो है डिस्कस करेंगे इसी क्लास में। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी आगे क्या है देखो, अब फील्ड इफेक्ट transistor को हम लोग यूनिपोलर क्यों कहते हैं? फील्ड इफेक्ट transistor को हम लोग यूनिपोलर क्यों कहते हैं? क्योंकि B J T में दो कैरियर, दोनों type of carrier, minority carrier and majority carrier, दोनों ही आपका क्या कर रहा था, करंट को फ्लो करा रहा था। लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक ही कैरियर जो है रिस्पॉन्सिबल होगा, चाहे वो मेजोरिटी कैरियर हो, माइनॉरिटी कैरियर हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉन हो या फिर इलेक्ट्रॉन होल्स हो, सिर्फ एक ही कैरियर जो है करंट को फ्लो कराएगा। That is why this is called unipolar transistor. ठीक है, चलो तो यहाँ पे इस बात को हम लोग लिख लेंगे, the F E T is a unipolar unipolar device because it has no P N junction, P N junction, no P N junction and and only one carrier, only one type of carrier लिखिए तो अच्छा रहेगा, type of carriers अच्छा, कैरियर्स बनाना ये गलत हो गया, ठीक है। Carrier is responsible for the flow of current, flow of current, ठीक है। तो एक ही कैरियर जो है रिस्पॉन्सिबल होगा। This is the answer why F E T is unipolar, ठीक है। चलो अब हम लोग कुछ फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं, main features of F E T. दोस्तों आज मैं थोड़ा सा जो है स्लो पढ़ाऊँगा because मेरा तबीयत जो है थोड़ा सा डाउन है, ओके। तो ज़्यादा मैं फास्ट भी नहीं बोल सकता, ज़्यादा चिल्ला भी नहीं सकता एंड ज़्यादा लिख भी नहीं सकता, तो स्लो पढ़ाऊँगा ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो मेरा। Okay, main features of F E T में हम लोग देखेंगे। फर्स्ट वन ये क्या है आपका, it is an unipolar device, unipolar device, okay. And दूसरा जो है, दूसरा क्या है यूनिपोलर, एंड ये है आपका voltage, it is a voltage controlled device, ठीक है। तीसरा क्या है, वोल्टेज कंट्रोल तो हो गया, अब तीसरा है इसका जो इनपुट होता है, इनपुट में बहुत ज़्यादा इम्पीडेंस होता है, have have high input impedance. तो अब आप मुझे ये पूछेंगे, अब आप लोग जो है मुझे ये पूछेंगे कि ये सर ये इम्पीडेंस क्या होता है। तो इन that case इस क्लास के लिए आप लोग इतना जान के रखिए, इम्पीडेंस जो है एक रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, just one type of resistance. इसको हम लोग एसी सर्किट में जो है बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे, ओके। लेकिन फॉर now आप लोग ये मान के चलिए impedance just like a resistance. चौथा चीज़ जो है वो है नॉइस is low, ठीक है, नॉइस जो है, नॉइस आपका लो है। एंड पांचवा चीज़ भी लिख लीजिए, the output impedance is low, ठीक है। तो देखो यूनिपोलर क्यों होता है मैंने आप लोगों को बता दिए हैं, वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस क्यों कहते हैं इसको मैं बाद में समझाने वाला हूँ, मतलब इसी क्लास में समझाने वाला हूँ जब हम लोग फंक्शन को देखेंगे, ठीक है, कैसे कैसे काम करता है, तब आपको समझ में आ जाएगा ये वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस क्यों होता है, okay. And high input impedance मतलब इसका इनपुट जो रेजिस्टेंस होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, इसको भी हम लोग समझेंगे कहाँ पे, जब हम लोग इसका फंक्शन देखेंगे। फिलहाल आप लोग याद रख लीजिए कि इसका इनपुट इम्पीडेंस होता है, इनपुट रेजिस्टेंस होता है वो हाई होता है, ओके। नॉइस is low, अब इसमें जो नॉइस की बात कर रहा है ये कौन सा नॉइस है? साउंड पोल्यूशन वाला नॉइस, इधर से शोर आ रहा है, इधर से माइक बज रहा है, इधर से डीजे बज रहा है, तो this type of noise नहीं, ये इस टाइप ऑफ नॉइस नॉइस नहीं है, साउंड की बात नहीं कर रहा है यहाँ पे। नॉइस बोले तो यहाँ पे देखो जो कैरियर्स होते हैं, ठीक है, बीजेटी के केस में हम लोगों ने देखा था कैरियर्स क्या था, दो types of carrier, electrons and electron holes. तो वो पीएन जंक्शन की वजह से सभी के सभी जो कैरियर्स है वो आपका बहुत ही ज़्यादा हलचल कर रहा था, मूवमेंट बहुत ज़्यादा कर रहा था। ओके, तो उसको हम लोग नॉइस कहेंगे कि कितना ज़्यादा हलचल कर रहा है कैरियर्स, ओके, कितना ज़्यादा इधर उधर मूवमेंट कर रहा है। ओके, तो इस केस में एफईटी के केस में जो कैरियर्स होंगे, ठीक है, वो स्मूथली आपका क्या करेगा, वो स्मूथली फ्लो करता रहेगा। ओके, that is why यहाँ पे नॉइस जो है बहुत कम है। And the output impedance is low, तो आउटपुट इम्पीडेंस देखो हाई हाई इनपुट इम्पीडेंस अगर होगा तो आउटपुट में तो लो हो ही होगा ही। ओके, तो this are the main features of F E T जो कि आप लोगों को लिख के रखना है, इसको याद रखना है। ओके, चलो तो अभी हम लोग क्या देखेंगे, हम लोगों ने बीजेटी को डिस्कस किया है, अब हम लोग एफईटी को डिस्कस कर रहे हैं। तो एफईटी के बारे में थोड़ा बहुत हम लोगों ने अभी तक जान लिए हैं। तो जितना हम लोगों ने देखा है, जितना हम लोगों ने अब तक सीखा है, उसी के ऊपर आधार करके हम लोग क्या करेंगे, अभी डिफरेंस भी देखेंगे, F E T and B J T के डिफरेंस। ओके, ये आपके क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, ये आपके एग्जाम में जो है पूछा जा सकता है, इस तरह के सवाल जो है पूछा जाता है। That is why मैं आप लोगों को जो है एग्जाम ओरिएंटेड टॉपिक्स पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो जिस तरह के सवाल पूछा जाता है उसी तरह के हम लोग टॉपिक्स भी पढ़ते रहेंगे, तो हमारे एग्ज़ाम का भी ऑलरेडी जो प्रिपरेशन है वो चलता रहेगा, ठीक है ना। चलो तो आप लोग हेडिंग डालिए फटाफट से, difference between F E T and B J T, difference between F E T and B J T, difference between B J T and F E T. Okay, तो B J T and F E T के बीच में बेसिक सा डिफरेंस क्या है, मैं आप लोगों को बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझाऊंगा, छोटे छोटे डिफरेंस लिखाऊंगा, आप लोगों को एक बार में ही जो है याद हो जाएगा। मेरा ऑलवेज ये मोटिव रहता है कि मैं आप लोगों को सिंपल से सिंपल वर्ड में आप लोगों को जो है चीज़ें समझा सकूँ, ठीक है। तो चलो अब एफ ई टी हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, इधर एफ ई टी एंड इधर लिखेंगे बी जे टी, ठीक है। चलो तो first one, it is a unipolar device, unipolar device, it is a unipolar device. And B J T क्या होता है हम लोग जानते हैं, it is a bipolar Bipolar, P O L A R junction device, ठीक है, ओके। इतना तो हम लोग को पता है कि एफ ई टी यूनिपोलर है एंड बी जे टी आपका बाइपोलर है। Then दूसरा दूसरा हम लोग क्या लिख सकते हैं, दूसरा हम लोग ये लिख सकते हैं कि ये आपका वोल्टेज कंट्रोल्ड है एंड दूसरा आपका बी जे टी क्या है, करंट कंट्रोल्ड है। ये तो हम लोग लिख सकते हैं। It is a voltage controlled device. यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं it is a current control device, current controlled device, ठीक है, it is a control current controlled device. And इसके केस में हम लोग लिख सकते हैं इसका जो इम्पीडेंस होता है, इनपुट इम्पीडेंस बोले तो इनपुट रेजिस्टेंस, वो बहुत ज़्यादा होता है, हाई इनपुट इम्पीडेंस, एंड इसके लिए लो रहता है, लो इनपुट इम्पीडेंस, ठीक है। तो तीन डिफ, तीन डिफरेंस तो हो गया। और हम लोग लिख लेते हैं, हम लोग जानते हैं कि इसका नॉइस लेवल लो रहता है, लो नॉइस लेवल, एंड इसके लिए हाई नॉइस लेवल रहता है, हाई नॉइस लेवल। अब हाई नॉइस लेवल क्यों रहता है? Due to the P N junction, दो पी एन जंक्शन है तो और भी ज़्यादा नॉइस है, ठीक है। एंड चौथा हम लोग देख लेंगे कि पांचवा देख लेंगे एफ ई टी के केस में ये थर्मल, इस थर्मल स्टेबिलिटी जो है इसका बहुत ज़्यादा है, ठीक है, better thermal better thermal stability. इसका अर्थ क्या है कि टेम्परेचर का रेंज अगर ज़्यादा भी हो जाए, टेम्परेचर अगर ज़्यादा भी हो जाए तो भी ये अच्छी तरह से काम कर लेता है। लेकिन बी जे टी के केस में टेम्परेचर अगर बहुत ज़्यादा हो गया तो फिर ये ठीक ठाक काम नहीं करेगा, जितना और जैसा इसका फंक्शन कराने की बात था तो ये ऐसा नहीं करेगा, वो कुछ मिस कर देगा, ठीक है, वो ठीक ठाक काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे लोअर थर्मल स्टेबिलिटी, ठीक है, ज़्यादा टेम्परेचर देने से ये स्टेबल नहीं रहता, ये अनस्टेबल हो जाता है, अपने आप को संभाल नहीं सकता ये। तो this are the basic difference between F E T. अब आपको अगर एग्जाम में पूछा जाए कि what is the what are the difference between B J T and F E T, अगर आप लोग ये सारी चीज़ें लिख के आते हैं ना तो मजाल है कि आप लोगों को एक नंबर भी काट ले। ओके, हम लोगों ने बहुत ही सिंपल लिखा, ठीक है, बहुत ही सिंपल सिंपल बातें लिखी, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोगों ने लिखा यहाँ पे, सारे के सारे जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है। ओके, आप लोगों को लग रहा है कि ये सिंपल सा डेफिनेशन है, डिफरेंस है, लेकिन यहाँ पे जितने भी पॉइंट हम लोगों ने यूज़ किए हैं ना वो सभी के सभी पॉइंट जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो टीचर यहाँ से एक भी मार्क जो है काट नहीं सकता। चलो, तो अब हम लोग यहाँ पे एप्लीकेशन भी देख लेते हैं, एप्लीकेशन ऑफ एफ ई टी। तो मैं एक दो एप्लीकेशन जो है लिखा लेता हूँ, ठीक है। अगर आपको और भी ज़्यादा लिखना है तो डेफिनेटली आप लोग इसका एप्लीकेशन बहुत सारे होते हैं, इंटरनेट पे अगर सर्च करेंगे तो बहुत सारे एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, तो फ़िलहाल मैं दो लिखा देता हूँ। दो क्या है, जो ये एफ ई टी है ये सर्किट में लोड इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए, लोड का जो इफेक्ट होता है उसको रिड्यूस करने के लिए एफ ई टी यूज़ किया जाता है। It is used in circuit, it is used in circuits to reduce the loading effect, ठीक है। पहली बात तो ये हो गया। एंड दूसरा, हम लोग बहुत सारे सर्किट्स में जो है इसको यूज़ करते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं दो तीन सर्किट का नाम आपको लिखा देता हूँ। Okay, F E T, F E T S are used in many circuit, many circuits uh, such as such as buffer, amplifier, then उसके बाद होता है phase shifting, uh, phase shifting oscillators and voltmeters etcetera. तो ये कुछ सर्किट्स है जहाँ पे एफ ई टी का यूज़ किया जाता है। एंड अगर आपको और भी ज़्यादा लिखना है ना तो आप लोग क्या करिए कि इंटरनेट पे गूगल पे सर्च कीजिए application of F E T, ठीक है, तो आपको बहुत सारे एप्लीकेशन जो है मिल जाएगा। चलो, तो इतनी सारी बातें तो आप लोगों को अब तक पता चल गया होगा। अभी हम लोग देखते हैं टाइप्स ऑफ एफ ई टी, ठीक है। टाइप्स, कितने टाइप्स होते हैं एफ ई टी के, एंड वहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। पार्टिकुलरली सभी टाइप्स को तो हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। सभी टाइप्स हमारे सिलेबस में है भी नहीं, सिर्फ एक ही टाइप्स है, ओके, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। बाकी टाइप्स को हम लोग सिर्फ जान के रखते हैं कि हाँ ये एफ ई टी के इतने भी टाइप्स होते हैं। डिस्कस तो करेंगे वही जो कि हमारे सिलेबस में होगा। हमारे सिलेबस में क्या है, MOSFET, M O S F E T, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, चलो, टाइप्स ऑफ F E T देख लेते हैं, टाइप्स ऑफ F E T, ठीक है, types of F E T, types of F E T. तो सबसे पहले इधर लिखता हूँ एफ ई टी, इसका होता है दो टाइप, इसका होता है दो टाइप, मेनली दो टाइप होता है। इसको हम लोग कहते हैं J F E T, J F E T. अब इसका फुल फॉर्म क्या होगा बोलो, जॉनसन फील्ड इफेक्ट transistor, ठीक है। इसका फुल फॉर्म यहीं पे लिख देता हूँ क्योंकि इसको आगे हम लोग डिस्कस नहीं करने वाले हैं, junction field effect transistor, okay, ठीक है। ये होता है आपका डिप्लेशन मोड में, ये काम करता है कौन से मोड में, डिप्लेशन मोड में। डिप्लेशन डिप्लेशन लेयर मैंने आप लोगों को बताया था डिप्लेशन लेयर क्या होता है, डायोड में बताया था, ठीक है। तो वही होता है यहाँ पे डिप्लेशन मोड में ये काम करता है। इसका दो टाइप होता है, ठीक है, जे एफ ई टी का दो टाइप होता है। एक तो आपका हो गया पी चैनल मतलब पॉजिटिव चैनल, ठीक है, एंड होता है नेगेटिव चैनल, ठीक है, ओके। तो ये हो गया जे एफ ई टी के मतलब जॉनसन फील्ड इफेक्ट transistor के टाइप। अब हम लोग उधर चले जाएंगे मॉसफेट में, मॉसफेट, ठीक है, मॉसफेट, मॉसफेट हमारे सिलेबस में है। थोड़ा सा इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। मॉसफेट का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों, metal oxide field metal oxide field affected transistor, ठीक है, metal oxide field affected transistor. And यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये किसके कौन से मटेरियल से बनाया जाता है दोस्तों, सिलिकॉन से। तो फुल फॉर्म अगर देखेंगे मॉसफेट, एम बोले तो मेटल, ओ बोले तो फिर ऑक्साइड, एस बोले तो सिलिकॉन। अच्छा ठीक है, तो इसका फुल फॉर्म जो होगा metal oxide silicon field effect transistor, ठीक है। अब ये जो मॉसफेट होता है दोस्तों, ये दो तरह से काम करता है। एक तो आपका डिप्लेशन मोड में एंड दूसरा होता है एनहांसमेंट मोड, ठीक है। इन दोनों को हम लोग थोड़ा बहुत डिस्कस करने वाले हैं। एक आपका होगा एनहांसमेंट एनहांसमेंट मोड, इस मोड में काम करता है। ओके, एंड एक होता है आपका डिप्लेशन मोड, डिप्लेशन मोड, ये इस मोड पे भी काम करता है। ओके, एंड एनहांसमेंट मोड का भी दो टाइप है, P channel, P channel, N channel. इसका भी दो टाइप है। चलो इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूँ, P C H and N C H. N C H बोले तो एन चैनल। ओके, तो अल्टीमेटली हमें क्या मिल गया, एफ ई टी के टाइप्स मिल गया। एफ ई टी के टाइप्स में मेन दो टाइप्स हैं, J F E T junction field effect transistor and दूसरा है MOSFET metal oxide silicon field effect transistor. ठीक है, अब जे एफ ई टी आपका काम करता है डिप्लेशन मोड में। डिप्लेशन मोड में दो तरह से होता है इसका कंस्ट्रक्शन, एक तो P channel and N channel. Okay, then अगर बात करें मॉसफेट, मॉसफेट का फुल फॉर्म है metal oxide silicon field effect transistor and ये आपका दो मोड में काम कर सकता है, enhancement mode and depletion mode. इन दोनों मोड को मैं आप लोगों को थोड़ा सा समझाऊंगा। ओके, ठीक है। Then enhancement mode में आपका पी चैनल होता है, N channel, and depletion mode पे भी पी चैनल, एन चैनल। ठीक है, चलो तो अब हम लोग चले आते हैं क्या, मॉसफेट पे। अब हम लोग डिस्कस करेंगे मॉसफेट। मॉसफेट, अच्छा गीला कपड़ा से पहले पोंछना होगा इसको। दोस्तों आज ऐसा हो रहा है मेरे साथ, देखो अचानक से अगर मैं उठता हूँ तो भी मेरा सर चकरा रहा है, अचानक से इधर से उधर देख रहा हूँ तो भी सर चकरा रहा है मेरा, मतलब क्या बताऊँ। ठीक है, आज कोई भी काम मैं जल्दी से नहीं कर सकता, इधर भी जाओ उधर भी जाओ जल्दी से नहीं जा सकता, ऐसा हालत है आज। But not not to worry, medicine ले लिए हैं, अभी देखते हैं क्या होता है। चलो देखो, मैंने शायद एक चीज़ आप लोगों को मिस कर दिया, क्या है वो आपका एफ ई टी का जो डायग्राम है, एफ ई टी को हम लोग कैसे सिंबल, एफ ई टी का सिंबल शायद मैं भूल गया। चलो तो फिर देखो, सबसे पहले हम लोग terminals of F E T, terminals of F E T देख लेते हैं, F E T, terminals of F E T. ठीक है, तो इसके थ्री टर्मिनल्स रहते हैं दोस्तों, थ्री टर्मिनल्स। ठीक है, पहले ही मैंने बताया था आप लोगों को, ये आपका थ्री टर्मिनल्स वाला एक यूनिपोलर सेमीकंडक्टर डिवाइस होता है। तो इसमें तीन टर्मिनल होगा। पहला टर्मिनल क्या है आपका, ये है सोर्स, सोर्स। दूसरा टर्मिनल होगा ड्रेन, एंड तीसरा है गेट। ठीक है, तो ये तीन टर्मिनल होते हैं दोस्तों। एक तो होता है आपका सोर्स, ड्रेन एंड गेट। तो ये जो सोर्स होता है, ये सोर्स बिल्कुल बीजेटी में एमीटर जैसा। बीजेटी में क्या था, बीजेटी के केस में अगर बताएं तो क्या मिला था हमें, मिला था हमें आपका emitter, then collector and base. ठीक है, तो बीजेटी एंड एफईटी में देखो, एफईटी में तीन टर्मिनल को हम लोग तीन अलग अलग नाम से जानते हैं, सोर्स, ड्रेन एंड गेट। ये जो सोर्स है ये बिल्कुल एमीटर जैसा ही है, बीजेटी में एमीटर जैसा फंक्शन कर रहा था वैसा ही यहाँ पे एफईटी में सोर्स फंक्शन करेगा। ओके, एंड एंड बीजेटी में जो कलेक्टर था वो जैसा काम कर रहा था, एफईटी में ड्रेन बिल्कुल वैसा ही काम करेगा, एंड गेट एंड बेस ये दोनों एक जैसा ही काम करता है। ओके, ठीक है, तो ये हो गया कंपैरिजन। हम लोग जानते हैं एमीटर क्या काम करता है, कलेक्टर क्या करता है एंड बेस क्या करता है। ठीक है ना। चलो, तो इसको मैं हटा देता हूँ। अभी हम लोग बात करेंगे सोर्स, ड्रेन एंड गेट के बारे में। देखो, सबसे पहले तो आप लोग देख लीजिए कि इसका जो सिंबल होता है कैसा होता है। अगर मैं बात करूँ पी चैनल के बारे में, पी चैनल जितने भी transistor है, चाहे वो आपका जे एफ ई टी हो या फिर आ, वो मॉसफेट हो, तो मैं बात कर रहा हूँ पी चैनल, पी चैनल जितने भी एफ ई टी है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो पी चैनल में क्या होता है कि हम लोग ड्रॉ करते हैं कुछ इस तरह से। ओके, तो ये होता है हमारा, क्या बोलो, ये होता है हमारा एफ ई टी का सिंबल। अब इसको मैं एक राउंड पे रख सकता हूँ, नहीं भी रख सकता हूँ, ऐसे भी छोड़ सकता हूँ। ठीक है, तो पी चैनल में क्या होता है, कुछ ऐसे जाता है। This is our gate and इसको ड्रेन कहेंगे, ड्रेन एंड सोर्स। ठीक है, ओके, ये पी चैनल का सर्किट हो गया। मतलब पी चैनल को हम लोग कुछ इस तरह से जो है आपको करते हैं, लिखते हैं। ओके, एंड एंड दूसरा ड्रॉ करते हैं, this is our N channel, N channel, N channel. तो इसको भी हम लोग ऐसे रख सकते हैं सर्किट में। तो this is our drain, ये होगा gate and this is source. वो तो सिंबल को हम लोग ऐसे रख सकते हैं। ये अब ये सर्कल आप दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, जस्ट ऐसे इसको ड्रॉ कर ले। This is our P channel F E T and वो होगा N channel F E T. इसको हम लोग इस सिंबल से जो है देते हैं। ठीक है, इस सिंबल को हम लोग इस तरह से देते हैं। और भी इसका इम्प्रूव सिंबल है, तो फिलहाल उसमें हम लोग नहीं जाएंगे। तो मॉसफेट में मैं एक सिंबल आपको दिखाऊंगा इसका इम्प्रूव्ड सिंबल, लेकिन नॉर्मल एफ ई टी को अगर आपको दिखाना है तो just as a this symbol जो कि मैंने ड्रॉ किया उस सिंबल से भी आप लोग बता सकते हैं this is F E T. Okay, transistor का सिंबल हम लोगों ने देखा था कैसा होता है, तो ये था आपका एफ ई टी का सिंबल। चलो एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग सोर्स को डिस्कस करेंगे कि थ्री टर्मिनल में सोर्स का क्या क्या काम होता है एंड इसके बारे में कुछ बातें हम लोग करेंगे, ठीक है। आ, तो पहला अच्छा पॉइंट पॉइंट करके लिखेंगे तो आप लोगों को ज़्यादा याद रहेगा। चलो अभी हम लोग सोर्स के बारे में बात करेंगे, सोर्स, ठीक है। तो first point, through through this terminal this terminal through this terminal the carriers the carriers enter to the channel, enter into the channel, enter into the channel, ठीक है। तो इसी कैरियर के थ्रू जो, इसी टर्मिनल के थ्रू जो है कैरियर हमारा चैनल पे एंटर करता है, मतलब FET में एंटर करता है इसी के थ्रू, ओके। Then उसके बाद दूसरा क्या है, this is analogous this is analogous to the emitter in B J T. This is this is analogous to the emitter in B J T. तो B J T में जो एमिटर होता था, एमिटर के थ्रू इलेक्ट्रॉन घुस रहा था, ठीक है, या फिर इलेक्ट्रॉन होल्स जो है एंटर कर रहा था। तो यहाँ पे FET के केस में सोर्स के थ्रू जो है आपका कैरियर्स एंटर कर रहा है, ओके, FET में। चलो तो ये हो गया एनालोगस। एंड एनालोगस का मतलब क्या है, लगभग एक ही जैसा, similar, just type of similar, okay, ठीक है। एंड तीसरा पॉइंट क्या है, तीसरा पॉइंट है, इसको हम लोग एस से डिनोट करते हैं। This terminal is designated designated as S, ठीक है, इसको हम लोग एस से जो है करते हैं। And the current the current entering the channel channel through source source is denoted as I S, ठीक है। तो इसके थ्रू जो करंट हमारा एंटर होगा चैनल पे FET में, उसको हम लोग I S से जो है डिनोट करते हैं, ठीक है। ये तो सोर्स के बारे में बात हो गया। अभी हम लोग जो है गेट के बारे में नहीं नहीं पहले हम लोग ड्रेन के बारे में बात करेंगे, ठीक है, ड्रेन के बारे में बात करेंगे। तो दूसरा है ड्रेन, अब हम लोग बात करेंगे ड्रेन के बारे में। ये फर्स्ट टर्मिनल सोर्स एंड दूसरा टर्मिनल हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, बोलो ड्रेन के बारे में। ओके, तो drain is the terminal through this terminal carriers leave the channel. ठीक है, तो इसी चैनल के जो इसी चैनल के थ्रू क्या है, मतलब इसी टर्मिनल के थ्रू जो आपका कैरियर्स बाहर निकल रहा है FET से। तो सोर्स से क्या हो रहा था, कैरियर्स अंदर घुस रहा था, एंड ड्रेन से क्या होगा, वो बाहर निकलेगा। ओके, ये पहली बात हो गया। दूसरा बात क्या है, the drain is analogous to collector in B J T. The drain is analogous to to the collector in B J T. ठीक है, तो B J T में कलेक्टर जैसा ही ये होता है FET में ड्रेन। ओके, ठीक है, तो तीसरी बात, the drain voltage the drain voltage voltage is denoted denoted as V D S. ठीक है, V D S, and the drain uh, and the drain terminal is designated by D. The drain terminal is designated by D. ठीक है, सोर्स को S से एंड ड्रेन को D से, एंड इसके थ्रू जो करंट जाएगा उसको कैसे हम लोग डिनोट करेंगे, I D से। ठीक है, the current the current the current the current leaving the channel channel is denoted, the current leaving this channel through drain through drain through drain is denoted by I D. ठीक है, उसको I S से, इसको I D से। ठीक है, तो दोनों के बारे में हो गया बहुत। अब हम लोग चले जाते हैं क्या, गेट के बारे में डिस्कस करते हैं। गेट में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। ये सभी पॉइंट जो है दोस्तों आप लोग लिख के रखिए, because uh, सभी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से छोटे छोटे सवाल जो है पूछे जाने की संभावना रहता है। बड़े सवाल जो है पूछे जाने की चांसेस कम रहता है FET से, लेकिन एमसीक्यूज़ में यहाँ से कोई एक टॉपिक आपको दे देगा एंड बोला जाएगा कि ड्रेन क्या काम करता है। ओके, F E T में ड्रेन का क्या काम होता है, F E T में कौन से टर्मिनल के थ्रू कैरियर्स इंटर करता है, कौन से टर्मिनल के थ्रू कैरियर्स बाहर निकलता है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें जो है पूछा जा सकता है। तो आप लोग अगर ये सभी बातों को लिख के रखिएगा एंड एग्जाम से पहले देख के भी जाइएगा ना, तो आप लोगों को चीज़ें जो है याद रहेगा एंड क्वेश्चन का सही सवाल का सही जवाब आप लोग दे सकते हैं। ओके, चलो गेट के बारे में बात करते हैं। तीसरा टर्मिनल गेट। अब गेट के बारे में क्या है, the gate terminal plays the key role, ठीक है। मेन काम जो करता है, मेन जो फंक्शन होता है गेट का ही होता है, ठीक है। ओके, तो ये आपका क्या करता है, ये आपका करता है करंट को कंट्रोल करता है। The gate the gate terminal plays the main role in F E T by controlling the current, controlling the controlling the current. तो F E T के थ्रू, ठीक है, कितना करंट फ्लो होगा वो कौन डिसाइड करेगा, वो आपका गेट टर्मिनल डिसाइड करेगा, ठीक है। चलो, by applying by applying by applying a an external, अच्छा an external voltage source voltage source voltage source by applying an external voltage source at gate terminal, at G A T gate terminal, current can be controlled, current can be controlled. तीसरा तीसरा क्या है, this is analogous to, किसके साथ एनालोगस होगा, किसके साथ सेम फंक्शन होगा इसका, बेस जैसा। This is analogous to this is analogous to the base terminal to the base terminal in B J T, ठीक है। तो B J T में बेस टर्मिनल जैसा इसका फंक्शन रहता है लगभग। ओके, एंड चौथा, the gate terminal is designated as designated as hmm, क्या, इसको G से डिनोट किया जाएगा, ठीक है, designated as G. Okay, and the current flowing through the and the and the current entering this channel at gate terminal is indicated as I G. The Current entering the gate terminal gate terminal entering through the gate terminal indicated indicated as I G। ठीक है, तो ये सारे बातें आप लोग लिख लीजिए फटाफट से। आगे हम लोग अभी मॉसफेट के बारे में डिस्कस करेंगे, then उसके बाद हम लोग चले जाएंगे डायरेक्ट कंस्ट्रक्शन पे। तो एक कंस्ट्रक्शन मैं आप लोगों को दिखाऊंगा एनहांस्ड मोड में एंड एक डिप्लेशन मोड में, ठीक है। एंड किस तरह से काम करता है वो भी मैं आपको थोड़ा बहुत बता दूंगा, उतना डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, बट फॉर आपको समझाने के लिए मैं थोड़ा बहुत आपको बता दूंगा, ठीक है। चलो, तो अब आप लोग हेडिंग डालिए मॉसफेट। तो मॉसफेट के मॉसफेट के बारे में सिर्फ दो ही दो या तीन बातें हम लोग लिखेंगे, ज़्यादा लिखने वाली कोई बात नहीं है यहाँ पे। डायरेक्ट कंस्ट्रक्शन पे चले जाएंगे कि किस तरह से मॉसफेट जो है काम करता है एंड किस तरह से मॉसफेट को बनाया जाता है, ठीक है। ओके, तो MOSFET, F E T, MOSFET, ठीक है। ये सभी जो है कैपिटल कैपिटल लेटर होगा, M O S F E T। MOSFET stand for metal oxide silicon field effect transistor. MOSFET stands for stands for metal oxides silicon field effect transistor, ठीक है। और इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, और इसको हम लोग कह सकते हैं मेटल ऑक्साइड और metal oxide semiconductor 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 field effect transistor, ठीक है। Okay, field effect transistor. And इसको ऑल्सो एक और नाम से जा, जाना जाता है, insulated gate field effect transistor. It is also known as it is also known as insulated insulated gate Insulated gate field effect transistor, ठीक है, फील्ड इफेक्ट transistor. अब ऐसा क्यों कहा जाता है, ऐसा क्यों कहा जाता है इसको insulated gate field affected transistor, इसका शॉर्ट फॉर्म होगा I G F E T. Okay, क्योंकि इसका जो गेट है दोस्तों उसको इंसुलेट किया जाता है एक आपका ऑक्साइड मटेरियल से, ठीक है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड हम लोग यूज़ करते हैं उसको गेट, जो गेट टर्मिनल है उसको इंसुलेट करने के लिए। That is why this is also called आपका insulated gate field effect transistor. Okay, and ये दोनों जो है, ये जो आपका मॉसफेट है, it it operates operates in both both the enhancement enhancement mode and depletion mode, ठीक है, enhancement mode and depletion mode दोनों ही मोड में जो है ये काम कर सकता है, ठीक है। तो ये तीन चार बातें आप लोग फटाफट से लिख लीजिए। हम लोग डायरेक्ट चले जाते हैं अभी क्या, अभी हम लोग डायरेक्ट चले जाते हैं हमारा डायरेक्ट कंस्ट्रक्शन पे। इससे ज़्यादा बातें मैं नहीं लिखूंगा। अगर आप लिखना चाहते हैं तो आप लोग इसके बारे में इंटरनेट पे या फिर आपके अगर किताब है आपके पास तो आप लोग वहाँ से सर्च करके लिख सकते हैं, लेकिन no need to write this, ठीक है, क्योंकि अगर आप लोग कंसेप्ट समझ जाएंगे तो फिर उतना ज़्यादा आपको लिखने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि यहाँ से बड़े सवाल जो है पूछे जाने के चांसेस बहुत कम है। छोटे छोटे सवाल पूछा जाएगा, एक दो सवाल दो मार्क्स के लिए मैक्सिमम पूछा जा सकता है। What is MOSFET and इसके टाइप्स क्या है, कौन से कौन से मोड पे काम करता है, मतलब टुकड़े टुकड़े सवाल को जोड़ के बनाया जा, जा सकता है बड़े सवाल, ठीक है। तो मॉसफेट हो गया ये हमारा। अभी मॉसफेट का हम लोग डायरेक्ट देखेंगे क्या, कंस्ट्रक्शन, ठीक है, कंस्ट्रक्शन। एंड आज का यही आखिरी टॉपिक होगा दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको बताऊँ बताने वाला हूँ कि इसको वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस क्यों कहा जाता है एफ ई टी को, एंड एंड इसको आईजी एंड मॉसफेट को आईजी एफ ई टी क्यों कहा जाता है, insulated gate field affected transistor. ये सभी आंसर जो है मैं आपको एक एक करके बताने वाला हूँ कंस्ट्रक्शन के थ्रू, ठीक है, कंस्ट्रक्शन के थ्रू ही आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला चीज़ कि हमें क्या लेना है, देखो मैंने क्या कहा आप लोगों को कि ये पी चैनल का हो सकता है एंड एन चैनल का हो सकता है, ठीक है, P channel and N channel. तो सबसे पहले मैं यहाँ पे यहाँ पे एक छोटा छोटा सा स्ट्रक्चर ले रहा हूँ, that is, and इसमें ये क्या कौन सा मटेरियल है, इसमें हम लोगों ने दिए हैं पी टाइप मटेरियल, P type material, ठीक है। इसमें हम लोगों ने क्या दिए हैं, पी टाइप मटेरियल। ये पूरा हमारा बॉडी है, this is the body of F E T, okay. ये है बॉडी, बॉडी या फिर इसको हम लोग सबस्ट्रेट भी कहते हैं, सबस्ट्रेट, ठीक है। पी टाइप मैटर, अच्छा material full form full spelling भी नहीं लिखा मैंने यार, क्या कर रहा हूँ। ये होगा आपका पी टाइप मटेरियल, ठीक है। एंड इसको हम लोग सबस्ट्रेट भी कहते हैं, सबस्ट्रेट और बॉडी, ओके, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या है, पी टाइप मटेरियल, मतलब इसमें है आपका electron holes, this is our electron holes. तो इसमें रहेगा क्या, इलेक्ट्रॉन होल्स रहेगा। एंड उसके बाद क्या किया जाता है, यहाँ पे एक छोटे से हिस्सा में ऐसे एन टाइप मटेरियल को जो है एन टाइप मटेरियल को जो है डोपिंग किया जाता है। अब यहाँ पे एन प्लस लिखने का मतलब क्या है, एन एक्चुअली यहाँ पे तो इलेक्ट्रॉन ही रहेगा ना, एन टाइप मटेरियल बोले तो इलेक्ट्रॉन ही रहेगा, लेकिन एन प्लस लिखने का मतलब है कि ज़्यादा अमाउंट पे इसको डोप्ड किया जाता है, डिफ्यूज़ किया जाता है, इसमें ज़्यादा अमाउंट पे जो है ये आपका दिया जाता है। चलो एन ही लिखता हूँ यहाँ पे। एंड इधर भी एक हिस्से में ऐसे करके एन टाइप मटेरियल जो है इसको डोपिंग किया जाता है, यहाँ पे हैवीली डोपिंग किया जाता है, ठीक है। एन टाइप में यहाँ पे क्या होगा, नेगेटिव होगा, ओके। तो ये हमारा पूरा क्या है, ये हमारा पूरा हो गया क्या, पॉजिटिव मटेरियल। उसमें दो हिस्सों में, यहाँ पे दो पार्ट में जो है ऐसे गड्ढे खोल के, इसमें एक छोटे से पार्ट में एन टाइप एंड इधर भी एन टाइप को रखा गया है, ठीक है, एन टाइप को रखा गया है। एंड ये दोनों को एक मेटल कनेक्टर से, ठीक है, एक मेटल कनेक्टर से ऐसे जोड़ा गया है, ठीक है, ऐसे मेटल कनेक्टर से जोड़ा गया है। ये जो मेटल कनेक्टर होगा दोस्तों, ये एन टाइप के साथ कनेक्टेड होगा, ये एन टाइप के साथ कनेक्टेड होगा। तो this is called source and this is called our drain, this is called source and this is called drain, ठीक है। एंड देखो, एंड अब क्या है कि यहाँ पे यहाँ पे ये आपका पूरा बॉडी है, बॉडी के नीचे ऐसे मेटल प्लेट जो है कनेक्टेड होगा बॉडी के साथ, ठीक है। This is the this is the body, ठीक है, बॉडी टर्मिनल, बॉडी टर्मिनल इसको कह सकते हैं। तो आप लोग कहेंगे सर यहाँ पे तो गेट कहा गया, गेट टर्मिनल किधर गया, तो रुको थोड़ा सा सब्र करो, ठीक है। तो यहाँ पे अब क्या किया जाता है, इस पार्ट में ये बहुत ही पतला एक लेयर डाला जाता है। इस लेयर को हम लोग डालते हैं S I O two, silicon dioxide से, सिलिकॉन। अब ये क्या है आपका इंसुलेटिंग मटेरियल, ये काम करता है आपका इंसुलेटिंग मटेरियल्स, ओके, ऐसे इंसुलेटिंग मटेरियल, ठीक है। इसके ऊपर अब हम लोग एक मेटल प्लेट रखते हैं, ये मेटल प्लेट हो गया, this is metal plate, okay. And यहाँ पे एक और terminal, this is called gate, ठीक है, this is called gate. तो ये पिक्चर देखने के बाद आप लोग मुझे कहेंगे कि सर ये तो चार टर्मिनल हो गया, ये चार टर्मिनल आप लोगों ने आपने तो बोला था कि सिर्फ तीन टर्मिनल होते हैं FET के। तो देखो अब देखने वाली बात ये है कि ये जो सोर्स है एंड ये जो बॉडी टर्मिनल होते हैं ये इंटरनली कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, ये इंटरनली कनेक्टेड होते हैं, मतलब ये दोनों क्या हो गया, एक ही आपका क्या हो गया बोलो, एक ही टाइप ऑफ टर्मिनल हो गया, वन टाइप वन टर्मिनल बन गया क्योंकि दोनों कनेक्टेड है इंटरनली, ठीक है। चलो तो ये तो हो गया आपका क्या हो गया, ये हमारा कंस्ट्रक्शन हो गया FET का। ओके, अब आपको देखना है, अब आपको क्या देखना है कि ये हमारा पी टाइप मटेरियल है, ठीक है, पी टाइप मटेरियल है एंड ये हमारा एन टाइप मटेरियल है। तो यहाँ पे एक चैनल बनता है, कैसे बनता है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ कैसे चैनल बनता है। देखो अब चलो, अब डायरेक्ट हम लोग कंस्ट्रक्शन के बाद फंक्शन पे चले आते हैं, फंक्शन कैसे काम करता है ये तो हम लोगों को पता हो गया कि ऐसे ऐसे होता है। तो हम लोग इसके लिए क्या करते हैं, इसके लिए हम लोग यहाँ पे अप्लाई करते हैं बैटरी। इसको हम लोग बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं, इस टर्मिनल को, गेट को एंड सोर्स को जो है बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। बैटरी से हम लोग क्या करते हैं, इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो देखो हम लोगों ने क्या किया है, यहाँ पे नेगेटिव, इसको पॉजिटिव से हम लोग कनेक्ट किए हैं। ओके, तो इसके थ्रू यहाँ पे ये आपका पॉजिटिव बन जाएगा, that is positive, that is positive बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये क्या बन जाएगा, अब बैटरी के साथ हम लोगों ने कनेक्ट किए हैं पॉजिटिव टर्मिनल को, तो यहाँ पे इस मेटल पे, इस मेटल पे आपको पॉजिटिव रहेगा एंड इसके थ्रू जो है ये नेगेटिव जा रहा है इधर, ये नेगेटिव जाएगा। ओके, तो इस पी टाइप मटेरियल पे सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन होल्स ही नहीं रहेंगे, कुछ अमाउंट पे आपका इलेक्ट्रॉन्स भी रहेंगे। इस पूरा बॉडी पे सिर्फ इलेक्ट्रॉन होल्स नहीं रहेंगे, कुछ इलेक्ट्रॉन्स भी रहेंगे, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन्स रहेगा वो इलेक्ट्रॉन्स अब इधर की तरफ जो है यहाँ पे जमा होने लगेगा, ठीक है। इस पूरे बॉडी पे जितना इलेक्ट्रॉन रहेगा वो यहाँ पे जो है जमा होने लगेगा एंड क्योंकि ये पॉजिटिव है, ये इलेक्ट्रॉन होल्स को जो है नीचे की तरफ धकेल देगा, तो इलेक्ट्रॉन होल्स जो है वो नीचे की तरफ चला आएगा सारे के सारे एंड यहाँ पे बाकी जितने भी इलेक्ट्रॉन्स है वो आपका यहाँ पे चला आएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अब क्या हो रहा है कि सारे इलेक्ट्रॉन्स जो है यहाँ पे कलेक्ट हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे इसके थ्रू जो है आपका एक चैनल जैसा फॉर्म करेगा, चैनल जैसा फॉर्म करेगा, ठीक है, एक चैनल जैसा फॉर्म करेगा, मतलब यहाँ से अब इलेक्ट्रॉन जो है ट्रांसफ़र करेगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जो है ट्रांसफ़र करेगा। ओके, तो अगर हम लोग अगर हम लोग क्या करते हैं इस सोर्स के साथ, अच्छा सोर्स को मैं यहाँ पे एस सिर्फ सिर्फ एस लिखता हूँ, सोर्स के साथ यहाँ पे हम लोग अगर ऐसे करके बैटरी लगा देते हैं, दिख रहा है आपको, बैटरी लगा देते हैं, this is positive and this is negative, तो क्या होगा बोलो, तो क्या होगा, तो क्या होगा, इधर से इधर से इलेक्ट्रॉन्स जो है वो इधर जाएगा, इधर ऐसे जाते रहेगा, ठीक है, ऐसे ऐसे जाते रहेगा। ओके, सोर्स मैंने क्या कहा, सोर्स सोर्स आपका क्या करता है, कैरियर्स को कलेक्ट करता है, कैरियर्स को कैरियर्स इसके थ्रू एंटर करता है, तो सारे इलेक्ट्रॉन्स जो है यहाँ पे चला आएगा, ठीक है, यहाँ पे आपका चला आएगा। एंड इस चैनल के थ्रू एंड इस चैनल के थ्रू क्या होगा, वो इस तरफ आएगा, क्योंकि ये पॉजिटिव है तो ये आपका इलेक्ट्रॉन्स को इधर क्या करेगा, इधर फ्लो होगा। तो ऐसे हमारा जो आपका क्या है, ऐसे हमारा जो फ्लो है करंट का वो ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स कैरियर का फ्लो हो रहा है, देखो कैरियर्स ऐसे आ रहा है, ऐसे जा रहा है, ऐसे ऐसे कैरियर्स जो है जा रहा है। एंड ये जो हमारा हुआ, ठीक है, ये किसके वजह से हुआ, एनहांसमेंट, ठीक है, ये हम लोगों ने अभी डिस्कस किया है, एनहांसमेंट टाइप, एनहांसमेंट मोड, ठीक है। एनहांसमेंट मोड क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये जो गेट टर्मिनल है, this is terminal gate, gate gate and source में हम लोगों ने वोल्टेज अप्लाई किए हैं, जिसकी वजह से ये आपका क्या किया है, इलेक्ट्रॉन्स को ऐसे अपने तरफ खींचा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचा है। एंड यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स जो है वो इसके खींचने से ही यहाँ पे चैनल फॉर्म किया है। ओके, ठीक है ना, गेट के पॉजिटिव चार्ज के वजह से ही यहाँ पे चैनल फॉर्म हुआ है एंड पूरा हमारा करंट का फ्लो हो रहा है। That is why this is our enhancement mode. अब बात ये है कि पी चैनल एन चैनल क्या है, तो यहाँ पे कौन चैनल बना रहा है दोस्तों, कौन चैनल बना रहा है बोलो, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स चैनल बना रहा है, तो इलेक्ट्रॉन्स क्या है, नेगेटिव है, तो this is our negative type, negative type F E T, ठीक है, this is our negative type F E T. अगर हम लोग उसका रिवर्स कंडीशन लेते बोले तो पी टाइप मटेरियल से हम लोग बॉडी को बनाते, ठीक है, एंड ये इसको नेगेटिव टाइप ना लेके हम लोग पॉजिटिव टाइप लेते, ठीक है, इन दोनों को पॉजिटिव टाइप लेते, तो इस जगह पे इस जगह पे क्या होता, इस जगह पे आपका इलेक्ट्रॉन होल्स जाता, ठीक है, एंड एक पॉजिटिव पॉजिटिव कैरियर का चैनल बनता, ठीक है, तो वो हो जाता आपका पॉजिटिव चैनल, ठीक है। बात समझ में आया? तो मैं ज़्यादा डीप में नहीं ले जाऊंगा आपको, ये सारी चीज़ें आप लोग पढ़ने वाले हैं, बहुत ही डिटेल्स के साथ पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ये तो मेरा सब्जेक्ट नहीं है, फिर भी मैं जितना समझता हूँ उतना आप लोगों को समझा रहा हूँ, ओके, उतना डीप में ले जाऊँगा भी नहीं आप लोगों को, ठीक है। चलो, तो ये हो गया हमारा एनहांसमेंट मोड में P channel sorry N channel का वर्किंग फंक्शन कि ऐसे ऐसे काम करता है, ठीक है, ओके। एंड यहाँ पे इसको फील्ड इफेक्ट transistor क्यों कहा जाता है, तो इसका भी मैं कर इसका भी जो मैं है आंसर यहाँ पे देने वाला हूँ। फील्ड इफेक्ट transistor क्यों कहा जाता है, देखो ये जो पॉजिटिव हुआ, ठीक है, ये जो पॉजिटिव चार्ज गेट में आके जमा होगा तो उन सभी चार्ज की वजह से <clears throat> आपका एक इलेक्ट्रिकल फील्ड जमा होगा, यहाँ पे एक इलेक्ट्रिकल फील्ड क्रिएट होगा, ठीक है। कहीं पे आपने एक मैग्नेट रख दिया तो उसके एक एक रीजन होता है, उसके चारों चारों ओर क्या होता है, एक एरिया होता है जिसके अंदर किसी भी लोहे को टुकड़े को रखेंगे या फिर चुंबक को रखेंगे तो वो क्या होगा, वो अट्रैक्ट करेगा या फिर रिपल्सन करेगा। मतलब इससे दूर अगर रखेंगे, इससे बाहर रखेंगे तो आपका वो काम नहीं करेगा, इसका मैग्नेट का फोर्स काम नहीं करेगा, सिर्फ इसी सर्कल के अंदर उसको रखने से काम करता है। तो इसी सर्कल, इस एरिया को हम लोग कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड। ओके, वैसे ही इलेक्ट्रिक चार्ज का भी एक फील्ड बनता है। अगर आप इस पॉइंट पे पॉजिटिव चार्ज रखेंगे तो इसको चारों ओर एक ऐसा रीजन होगा, एक ऐसा एरिया होगा जहाँ पे ये पॉजिटिव चार्ज दूसरे पॉजिटिव चार्ज को धक्का दे सकता है, दूसरे नेगेटिव चार्ज को खींच सकता है अपने ओर। मतलब इसका चार्ज, इसका जो प्रभाव है वो इसी एरिया के अंदर होगा, तो ये फील्ड होगा इसका। तो वैसे ही यहाँ पे आपका गेट पे, इस मेटल प्लेट पे क्या हो रहा है, इस मेटल प्लेट पे आपका पॉजिटिव चार्ज जमा हो रहा है, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज जमा हो रहा है, जिसकी वजह से इसके चारों ओर एक फील्ड बन रहा है, चारों ओर एक फील्ड बन रहा है एंड उस फील्ड के अंदर ये आपका पार्ट भी पड़ रहा है, इस फील्ड के अंदर ये भी पार्ट चला आ रहा है, तो इसमें जितना भी इलेक्ट्रॉन है वो उसको खींच ले रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन खींच ले रहा है एंड इलेक्ट्रॉन होल्स को वो धक्का दे रहा है। तो यहाँ पे एक फील्ड की तरह यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। तो that is why ये होगा अपना field affected transistor. And F E T is voltage controlled, F E T is a voltage controlled device. अब क्यों, देखो यहाँ पे हम लोगों ने जो वोल्टेज अप्लाई किए हैं, यहाँ पे एक हम लोगों ने क्या किए हैं, एक वोल्टेज अप्लाई किए हैं। तो इस वोल्टेज को अगर थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो यहाँ पे ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज आएगा, डेफिनेटली ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो इसका जो फील्ड बनेगा वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है, वो और भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अपने ओर खींचेगा। तो यहाँ से और भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन आके ये जो लेयर है, ये लेयर अब और भी ज़्यादा मोटा हो जाएगा, ठीक है। इसको हम लोगों ने और भी ज़्यादा बढ़ा दिए हैं, और भी ज़्यादा बढ़ा दिए हैं वोल्टेज को, तो ये हमारा और ज़्यादा मोटा हो जाएगा ये लेयर, ठीक है। अब जितना मोटा होगा लेयर, करंट का फ्लो कितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा होगा, क्योंकि ये लेयर, ये जो रास्ता बन रहा था, कैरियर्स जाने का जो रास्ता बन रहा था वो अब मोटा हो रहा है, तो एक साथ दो तीन गाड़ी जा सकते हैं, ठीक है। पहले पतला था, एक ही गाड़ी जा पा रहा था, अब ये धीरे धीरे मोटा हो रहा है, ठीक है, तो फिर तीन चार गाड़ी वो जा सकता है। तो ऐसे ही हमारा काम करता है। हम लोग यहाँ पे कितना वोल्टेज डालेंगे उसके ऊपर डिपेंड करता है कितना करंट फ्लो होगा। That is why this is voltage controlled device. And इसका एक लिमिट है, ठीक है, इसका एक लिमिट है, इसका एक मिनिमम लिमिट है जिसके नीचे अगर वोल्टेज देंगे तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है, जिसके ऊपर अगर वोल्टेज देंगे तो वो भी काम नहीं करेगा, उसका एक लिमिट है। तो वो हमारी बात आ, काम की बात नहीं है, ठीक है। फिलहाल वो हम लोग आगे जाके सीखेंगे, मैं नहीं सीखने वाला, ठीक है। जो इंजीनियरिंग के इलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चे हैं उन लोगों को तो सीखना पड़ेगा भाई, इसका एप्लीकेशन और भी डिटेल्स में सीखना पड़ेगा, कहाँ कहाँ पे किस जगह पे हम लोग अप्लाई करते हैं, वहाँ पे क्या क्या फंक्शन होता है, उसका ड्रेन कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, कैसे कैसे वो काम करता है, उसका ग्राफ सीखना होगा, बहुत सारी चीज़ सीखना होगा। चलो तो हो गया <clears throat> ये हमारा enhancement mode, P type N type दोनों हम लोगों ने समझ लिए हैं। पी टाइप क्या होता है, एन टाइप क्या होता है, मैंने एक ही बात में आप लोगों को समझा दिए थे। एंड इसको हम लोग फील्ड इफेक्टेड transistor क्यों कहते हैं, एंड एंड इसको हम लोग इसको हम लोग <clears throat> क्या कहते हैं, वोल्टेज रेगुलेटेड या फिर वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस क्यों कहते हैं, वो भी मैंने आप लोगों को समझा दिए हैं। अब बात करते हैं हम लोग क्या, डिप्लेशन मोड, डिप्लेशन मोड, ठीक है, डिप्लेशन मोड। तो देखो डिप्लेशन मोड में क्या होता है, ये जो चैनल होता है, ठीक है, ये ऑलरेडी बना होता है, ये चैनल यहाँ पे ऑलरेडी बना होता है, ठीक है, ये चैनल जो है यहाँ पे ऑलरेडी बना होता है, ठीक है। तो ये होता है हमारा डिप्लेशन मोड, ये चैनल ऑलरेडी क्रिएट करा होता है, ओके। तो ये होता है हमारा डिप्लेशन मोड। तो डिप्लेशन मोड पे भी दो टाइप आपको मिल जाएगा, P type and N type. P type N type आपको मिल जाएगा। तो पी टाइप क्या है, एन टाइप क्या है, बहुत ही सिंपल बात है। यहाँ पे एन है, किसका चैनल है, एन का चैनल है, तो एन चैनल, ठीक है। अगर ये यहाँ पे पॉजिटिव होता, वहाँ पे पॉजिटिव होता, ये पी चैनल यहाँ पे पॉजिटिव मटेरियल पॉजिटिव कैरियर से ये चैनल बनता, तो फिर वो, वो आपका क्या बन जाता, पॉजिटिव पॉजिटिव चैनल बन जाता, बस, ठीक है। और इससे ज़्यादा मैं आगे नहीं ले जाने वाला, कोई भी चीज़ आगे नहीं ले जाने वाला, जस्ट यहाँ तक आप लोगों ने सीख लिए हैं, बस काफ़ी है, ठीक है। तो चलो अब यहाँ पे दो चीज़ें मैं सिखा देता हूँ आपको, N MOSFET, N MOSFET, N MOSFET बोले तो एन चैनल मॉस्फेट, ठीक है, एन चैनल मॉस्फेट, ओके। अच्छा इसको पूरा लिख देता हूँ, N channel MOSFET. N channel MOSFET का जो सिंबल होता है वो कैसा होता है, देखो उसका सिंबल मैं ड्रॉ कर देता हूँ। उसका सिंबल कुछ ऐसा होता है दोस्तों, ये हमारा हो गया। Then मैं दिख इधर इधर एंड यहाँ से ये होगा हमारा, एंड यहाँ से कुछ ऐसा होता है, ठीक है। This is the symbol for our N channel MOSFET, ठीक है। एंड पी चैनल की अगर बात करें, बहुत ही सिंपल है, ये गेट है, ठीक है, ये गेट है and this is our drain and ये होता है सोर्स, ठीक है। एंड पी चैनल की बात करूँ, पी चैनल मॉस्फेट, अरे यार मॉस्फेट, तो ये जो सिंबल है ये अलग दिशा में होगा, अपोजिट दिशा में होगा, ठीक है। चलो ये यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, this is our ठीक है। एंड यहाँ पे ये जो है आपका एरो जो है वो इधर होगा, इधर की तरफ होगा। ये किस तरफ था, बाहर की तरफ था, ये अंदर की तरफ होगा। एंड ये जो एरो होगा वो कुछ इस तरह से होगा। एंड this is our ये gate drain and source, gate drain and source. Okay चलो, तो ये हो गया हमारा क्या, N channel MOSFET and P channel MOSFET. Okay दोस्तों, चलो मॉस्फेट को हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है वो कंप्लीट हो रहा है एंड सेकंड चैप्टर में हम लोग बात करेंगे ओवरव्यू ऑफ सिग्नल, एक ही क्लास में उसको मैं कंप्लीट करा दूंगा। थर्ड चैप्टर जो है आपका फर्स्ट यूनिट में third chapter current source and voltage source, तो कोशिश करूंगा कि उसको भी मैं एक ही क्लास में कंप्लीट करा दूं, क्योंकि हम लोग सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक को ही पढ़ेंगे, उससे ज़्यादा नहीं जाएंगे। डीप में तो बिल्कुल मैं आपको ले जाने वाला हूँ नहीं, क्योंकि डीप में अगर पढ़ेंगे तो फिर टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा एंड हमारे पास बहुत ही कम टाइम है, सिर्फ दिसंबर महीना ही है, ठीक है। तो दिसंबर के अंदर कोशिश करूँगा कि पूरा सिलेबस जो है हमारा कंप्लीट हो जाए, तो उसके लिए। लेकिन प्रॉब्लम एक ही है कि जनवरी में मेरा भी एग्ज़ाम है, बीटेक फोर्थ ईयर का फाइनल, मतलब फाइनल ईयर पे हूँ, सेवन्थ सेमेस्टर चल रहा है मेरा। तो वो भी वो भी जनवरी के पंद्रह तारीख के बाद, मतलब सत्रह तारीख से स्टार्ट हो रहा है, तो मेरे लिए भी काफ़ी डिफ़िकल्ट हो रहा है चीज़ें, ठीक है। मुझे खुद से पढ़ना होता है, मेरा खुद का पढ़ाई, फिर आप लोगों के लिए थोड़ा सा पढ़ाई करना पड़ता है एंड क्लास शूट, एडिटिंग, फिर ऐसे सारे, मतलब टाइम बहुत ही कम है मेरे पास, लगभग सब चीज़ चीज़ मिला के ना टाइम बहुत कम है। ओके चलो, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना पढ़ाई बराबर करते रहिएगा। एंड एंड क्या है, अपना तबीयत का ख्याल रखिएगा। मेरा तो वैसा ही हाल है कि रात को देर से देर से सोता हूँ, सुबह जल्दी उठ जाता हूँ, तो नींद जो है वो बहुत ही कम हो रहा है मेरा, टाइम बहुत कम है, इसलिए रात देर रात चल रहा है मेरा। ओके, तो ऐसा आप लोग बिल्कुल मत करिए, क्योंकि आप लोगों के पास सिर्फ जो है एक महीना है। ओके, एंड आप लोगों को सिर्फ एक ही एग्ज़ाम देना है, मेरे जैसा नहीं कि आप लोगों के लिए पढ़ाई करो फिर खुद के लिए, तो ऐसा तो आप लोगों के लिए है नहीं, सिर्फ आप लोगों को खुद का एग्ज़ाम पढ़ना है, खुद का पढ़ाई करना है। तो फिर डेफिनेटली तबीयत का ख्याल रखिएगा, खाना वाना ठीक से खाइएगा, बस सोइएगा ठीक टाइम पे। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे। ओके दोस्तों, thank you very much.